तो दोस्तों scholarship को लेके आप सबके लिए एक लेटेस्ट अपडेट है वो लेके आया हूं। अब जिन Student ने माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर यानी आरबीएससी बोर्ड अजमेर से कक्षा दसवीं और कक्षा बारहवीं में अच्छे अंक प्राप्त किए हैं, अब ऐसे Student को 15,000 रुपए की scholarship वो मिलने वाली। जी हां, अगर आपको भी ये scholarship प्राप्त करनी है तो इस video के साथ वो आप बने रहे, क्योंकि इस video में मैं आपको इसी scholarship के बारे में डिटेल के साथ पूरी जानकारी वो बताने वाला हूं। इसलिए जो video है उन सभी Student के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है जिन्होंने आरबीसी बोर्ड अजमेर से कक्षा दसवीं और कक्षा बारहवीं पास की है। इसके अलावा अभिभावक और स्कूल साथियों के लिए भी ये video बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। मेरे साथ है वो आप बने रहे। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI और आप देख रहे हैं Raj school help YouTube channel. तो दोस्तों पहली बात तो ये कि ये जो video है वो एक रिमाइंडर video है, यानी आपको इस scholarship के बारे में पुनः याद है वो दिलाया जा रहा है। इस scholarship के बारे में पहले मैं तकरीबन मार्च माह में, मार्च 2022 में इसकी जानकारी है वो दे चुका हूं। रिमाइंडर इसलिए है क्योंकि राजस्थान शिक्षा विभाग ने इस scholarship के बारे में तकरीबन 22 मार्च 2022 को गाइडलाइन या दिशा निर्देश वो जारी किए गए थे, लेकिन अभी तक भी शिक्षा विभाग के पास है Student की इंफॉर्मेशन नहीं पहुंच पाई है जिनको ये scholarship देनी है। तो यहाँ पे जो शिक्षा विभाग है एक बार फिर से सख्त हो गया है और पुनः ऐसे Student की जानकारी वो मांगी गई, इसलिए मैं आपको ये पुनः है वो बता रहा हूं। हो सकता है कि शायद आपको भी इस बारे में नहीं पता हो। चलिए scholarship के बारे में बात करते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे राजस्थान शिक्षा विभाग के द्वारा कई तरह की जो scholarship हैं वो अलग-अलग जो Student हैं, अलग-अलग कक्षा, अलग-अलग जो कैटेगरी के जो Student हैं उनको scholarship वो दी जाती है। अब जो फिलहाल ये जो scholarship है वो यहाँ पे सामान्य वर्ग के आर्थिक पिछड़ा वर्ग के कैंडिडेट के लिए। अब ये जो scholarship है वो किनको मिलेगी ये आप समझ लीजिएगा। जिन बालक या बालिकाओं ने, यानी ये जो scholarship है लड़कों को भी मिलेगी और लड़कियों को भी मिलने वाली है। जिन Student ने माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर से वर्ष 2020 में और वर्ष 2021 में कक्षा दसवीं और कक्षा बारहवीं में 75% से अधिक अंक प्राप्त किए तो ऐसे Student को ये scholarship मिलने वाली है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे खास बात यह है, ये सभी कैटेगरी के Student को नहीं मिलने वाली है, ये केवल जनरल कैटेगरी के जो Student है उनको मिलने वाली है। लेकिन जनरल कैटेगरी के भी सभी Student को ये scholarship नहीं मिलने वाली है। ऐसे Student को मिलेगी कैटेगरी तो जिनकी जनरल हो यानी सामान्य वर्ग से हो, लेकिन आर्थिक पिछड़े वर्ग से हो यानी ईडब्ल्यूएस जिनके पास सर्टिफिकेट है, ऐसे स्टूडेंट इसके अंदर शामिल है वो किया गया। हालांकि यहाँ पे ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट की कोई आवश्यकता नहीं है, यानी जनरल कैटेगरी के ऐसे स्टूडेंट जिनके पूरे परिवार की जो वार्षिक आय है वो ढाई लाख से कम है, तो ऐसे जो स्टूडेंट हैं, बालक या बालिका हैं, पंद्रह हजार रुपए की scholarship है वो प्राप्त कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहां पे शिक्षा विभाग यानी निदेशालय बीकानेर के द्वारा ऐसे स्टूडेंट की अपने ऑल ओवर राजस्थान के जो अलग-अलग जो डिस्ट्रिक्ट होते हैं वहां पर एक लिस्ट है वो जारी करता है। देखिए नियम ये बोलता है, जो आर्थिक पिछड़ा वर्ग सामान्य वर्ग की ये जो scholarship है, नियम ये बोलता है कि जिन बालक बालिकाओं ने कक्षा दसवीं और कक्षा बारहवीं में पिचहत्तर परसेंट से अधिक अंक प्राप्त किए हैं तो उनको ये मिलने वाली, वो आवेदन कर सकते हैं। लेकिन फिर भी ये scholarship है उन सभी स्टूडेंट को नहीं मिलने वाली है जिन्होंने पिचहत्तर परसेंट से अधिक अंक प्राप्त किए हैं, क्योंकि आपको पता है कि ऑल ओवर राजस्थान के अपन यहां पे बात करें तो बहुत सारे ऐसे बालक बालिकाएं हैं जिनके कक्षा दसवीं और बारहवीं में पिचहत्तर परसेंट अंक आए, और वैसे भी सरकार के पास वो बजट वो कम रहता है तो सभी बालक बालिकाओं को ये नहीं मिलती। हालांकि वो पात्र हैं, पिचहत्तर परसेंट से अधिक अंक प्राप्त कर ली वो पात्र हैं, लेकिन सबको नहीं मिलने वाले। तो फिर ये सवाल उठता है तो किन स्टूडेंट को ये मिलने वाली है? तो देखिए दोस्तों, मैं आपको यहां पे कहना चाहूंगा, देखिए ये जिन बालक बालिकाओं ने पहले भी आपको मैंने बताया वर्ष 2020 में और वर्ष 2021 के अंदर कक्षा दसवीं और कक्षा बारहवीं पास के पिचहत्तर परसेंट अधिक अंकों से, ठीक है। अब यहां पे देखिए शिक्षा विभाग के द्वारा हर डिस्ट्रिक्ट वाइज एक लिस्ट है वो जारी की जाती है। कहने का मतलब है यहां पे एक मेरिट के आधार पर लिस्ट है वो जारी की जाती है। कक्षा दस के लिए अलग होती है, कक्षा बारह के लिए जो अलग अलग जो संकाय होते हैं जैसे साइंस है, कॉमर्स है, आर्ट्स है, इनके लिए अलग अलग लिस्ट है वो जारी कर दी है। और यहां पे एक निश्चित क्राइटेरिया है वो रख दिया जाता है, यानी एक मेरिट निकाल दी जाती है। अगर उस मेरिट के अंदर आपका नाम आ जाता है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो, यानी आप इसके लिए पात्र हो। अब हमें उस लिस्ट का कैसे पता चलेगा? तो दोस्तों यहां पे देखिए शिक्षा विभाग के द्वारा डिस्ट्रिक्ट वाइज जो जिला शिक्षा अधिकारी हैं और ब्लॉक वाइज हैं जो शिक्षा अधिकारी हैं उनको लिस्ट है वो जारी करता है, और संबंधित जो ब्लॉक के जो अधिकारी हैं वो अपने क्षेत्र के, चाहे वो स्कूल प्राइवेट हो या फिर गवर्नमेंट हो, अपने क्षेत्र के जितने भी जो स्कूल हैं उनसे इंफॉर्मेशन कलेक्ट है वो कर लेता है और सूचना है आगे डिपार्टमेंट को भेज देता है और डिपार्टमेंट उसे वेरीफाई करके जो पैसा है स्टूडेंट के अकाउंट में आ जाता है। तो यहां पे सवाल फिर से ये उठता है कि हमें सूचना कहां से प्राप्त करनी है। तो देखिए दोस्तों बात यह है कि वैसे तो देखिए आपको ज्यादा टेंशन नहीं लेना, क्योंकि यहां पे जो शिक्षा विभाग है वो बड़ा सख्त हो गया है, पहले भी सूचना मांगी गई थी, ठीक है। तो यहां पे जो भी शिक्षा अधिकारी हैं, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट लेवल के हो या फिर ब्लॉक लेवल के हो, वो स्कूलों वालों से वो अपने आप वो संपर्क कर लेंगे, सूचना वो मांग लेंगे। लेकिन फिर भी मैं आपको कहना चाहूंगा तकरीबन देखिए मैंने कहा कि पिचहत्तर परसेंट से अधिक अंक प्राप्त करने वाले बालक बालिकाओं को scholarship मिलेगी, लेकिन सबको नहीं मिलेगी। यहां पे क्राइटेरिया बता देता हूं आपको लगभग, ठीक है। देखिए वर्ष 2020 के अंदर जिन बालिकाओं ने कक्षा दसवीं या फिर कक्षा बारहवीं में तकरीबन चौरानवे परसेंट से अधिक अंक प्राप्त किए, तो ऐसे बालक बालिका, लेकिन कैटेगरी केवल जनरल होनी चाहिए, जनरल कैटेगरी, इस बात को आपको याद रखना है, ठीक है। 2020 की बात कर रहा हूं यहां पे, ठीक है।
अब 2021 वाले जो Student हैं तकरीबन उनकी जो यहाँ पे मेरिट लिस्ट निकाली गई सत्तानवे परसेंट से अधिक अंक है प्राप्त किए हैं, तो ऐसे बालक बालिकाओं को उन लिस्ट में है वो नाम आ चुका है। यहाँ पे देखिए आपको आवेदन करना पड़ेगा, कुछ दस्तावेज हैं संबंधित अपने स्कूल में जमा करवाने पड़ेंगे और स्कूल वाले हैं ब्लॉक लेवल पे जो अधिकारी है ऑफिस में है वो जमा करवा देगा। अब यहाँ पे एक छोटी जानकारी आपको देता हूं कि यहाँ पे कितने Student को ये scholarship वो मिलने वाली है। डिस्ट्रिक्ट वाइज अलग अलग आपको बता देता हूं। यहाँ पे ऑल ओवर राजस्थान की बात मैं यहाँ पे कर लेता हूं, ऑल ओवर राजस्थान की बात कर रहा हूं फिलहाल, तो मैं यहाँ पे एक बार मोबाइल की सहायता ले लेता हूं, वरना मैं भी गलत बोल सकता हूं यहाँ पे, क्योंकि मेरे पास इसके बारे में सूचना है। तो देखिए यहाँ पे जो कक्षा दसवीं के जो Student है, तो अपने पूरे राजस्थान के अंदर यहाँ पे देखिए अट्ठानवे विद्यार्थियों का सिलेक्शन किया जाएगा ऑल ओवर राजस्थान में। और जो प्रवेशिका जो है कक्षा दसवीं के जो संस्कृत स्कूल हैं, तो ऐसे दो Student को शामिल किया जाएगा। और उच्च माध्यमिक यानी कक्षा बारहवीं के जो कला वर्ग के Student हैं उनको यहाँ पे अट्ठानवे दी जाएंगे। कला वर्ग है और विज्ञान वर्ग है और वाणिज्य वर्ग है, सबको अट्ठानवे अट्ठानवे अलग अलग है वो दी जाएंगे, ठीक है। और इसके साथ ही जो वरिष्ठ उपाध्याय वाले जो Student हैं उनके लिए जो छह Student के लिए scholarship है वो दी जाएगी। तकरीबन ऑल ओवर राजस्थान में टोटल 400 Student को है ये scholarship दी जाएगी। तो मैं आपको यहां पे कहना चाहूंगा कि संबंधित अगर आपके इतने परसेंटेज से अधिक नंबर आए, वर्ष 2020 में चौरानवे परसेंट से अधिक और वर्ष 2021 के अंदर सत्तानवे परसेंट से अधिक अंक प्राप्त हैं, और अगर आप जनरल कैटेगरी से तो अपने स्कूल से संपर्क है वो कर लीजिएगा। अगर स्कूल वालों को नहीं पता है तो उनको ये वीडियो देखने के लिए है वो कह दीजिएगा। चलिए अब आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, तो दोस्तों अगर अपन यहाँ पे डॉक्यूमेंट की बात करें तो यहाँ पे देखिए एक तो आवेदन फॉर्म आपको भरना पड़ेगा, ठीक है। आवेदन फॉर्म और संबंधित जो फॉर्मेट है आपको हमारी वेबसाइट में मिल जाएंगे और हमारी वेबसाइट का नाम है W W W dot RAJ GURU JI dot com. जब आप इस पे विजिट करोगे scholarship का एक मेनू आपको मिल जाएगा, एजुकेशन ऑर्डर का एक मेनू आपको मिल जाएगा, वहां पे आप ये फॉर्मेट है वो डाउनलोड कर सकते हैं, आवेदन पत्र और फॉर्मेट। और इसके साथ आवेदन पत्र के साथ आपको क्या करना है, एक आपकी फोटो चिपकानी है और इसी के साथ संबंधित कक्षा की जो आपने पास की है उसके अंक तालिका यानी मार्कशीट है वो भी स्वप्रमाणित यानी Student के खुद के हस्ताक्षर यहाँ पे करने, साइन करने। इसके साथ ही यहाँ पे एक जो कास्ट सर्टिफिकेट होता है, जनरल कैटेगरी का कास्ट सर्टिफिकेट होता है, उसकी आपको आवश्यकता पड़ने वाली है। अगर नहीं बनाया तो बना लीजिएगा, ठीक है। अब कुछ साथी ये बोलेंगे क्या जनरल कैटेगरी का भी सर्टिफिकेट होता है क्या? होता है भैया, होता है, ठीक है। चलिए इसके बाद यहाँ पे देखिए अपने एक डॉक्यूमेंट है, अपने पूरे परिवार की जो वार्षिक आय है उसका आय प्रमाण पत्र, और वार्षिक जो आय है वो ढाई लाख से कम होनी चाहिए। अगर वार्षिक आय ढाई लाख से कम है तो आप इसके लिए पात्र हैं, अगर इससे ज्यादा है तो आप पात्र नहीं होंगे। तो एक सीधी सी अपने यहाँ पे बात करें तो जिन Student के कैटेगरी भी जनरल है और उनके जो परिवार माता पिता में से कोई गवर्नमेंट जॉब लगा तो ऐसे Student हैं वो पात्र नहीं होंगे, क्योंकि यार उनकी तो वार्षिक आय ढाई लाख से बहुत ज्यादा हो जाएगी। ये पिछड़े वर्ग के लिए जनरल कैटेगरी है। इसके साथ ही यहाँ पे Student की एक बैंक की पासबुक यानी बैंक अकाउंट होना चाहिए, साथ में बैंक की पासबुक की एक फोटोकॉपी आपको यहाँ पे साथ में लगानी है। फॉर्म भरना है, डॉक्यूमेंट लगाना है, संबंधित स्कूल में आपको जमा करवाना है। लिस्ट के बारे में नहीं पता है तो स्कूल वालों से आप संपर्क है वो कर लीजिएगा। चलिए तो दोस्तों यहाँ पे ये थी, थी वो scholarship. हालांकि देखिए अब आप ये कहोगे इसकी लास्ट डेट क्या है, तो दोस्तों मैं आपको जानकारी दे रहा हूं फिर से, क्योंकि शिक्षा विभाग के द्वारा पहले ये जो जानकारी है 22 मार्च 2022 को ऑल राजस्थान से मांगी गई थी, लेकिन कुछ एक ने दे दी, कुछ एक ने नहीं दी और फिर ये सूचना मांग रहे हैं। और एक बार फिर से यहां पे देखिए इसकी जो लास्ट डेट रखी गई है, मेरे एरिया की मैं अगर यहां पे बात करूं तो यहां पे 28 जुलाई रखी गई है, जो कि आज मैं वीडियो बना रहा हूं। हालांकि सूचना मेरे पास पहले भी थी लेकिन मैं समय पर वीडियो नहीं बना पाया, इसकी मैं माफी चाहता हूं। लेकिन फिर भी आपको टेंशन नहीं लेना, क्योंकि ये scholarship हर एक Student को यहां पे देनी है जो पात्र हैं। तो ऐसे में अगर सूचना डिपार्टमेंट के पास नहीं पहुंचती है, अगर लेट भी पहुंचती है और नहीं भी पहुंचती है तो फिर से दोबारा ऑर्डर जारी कर देंगे, तो scholarship तो आपको मिलने ही मिलने वाली है। तो संपर्क कर लीजिएगा, बस लास्ट डेट के आप नो टेंशन रखिएगा। फिर भी अगर इसके बारे में और आपको ज्यादा जानकारी चाहिए, फिर आपका कोई सवाल है, कोई कंफ्यूज है, तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम या ट्विटर या फिर फेसबुक पे फॉलो करके वहां पर भी इसके बारे में पूछ सकते हैं, मैं वहां पर भी आपकी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक है वो जरूर कर दीजिएगा और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में भी वो शेयर कर दीजिएगा। अब चलते चलते एक और जानकारी आपको यहाँ पे देना चाहूंगा। मान लीजिए जो Student वर्ष 2022 में या फिर आगे वर्ष 2023 में कक्षा 10वीं या 12वीं पास करने वाले हैं, तो उनके लिए भी ये इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि आगे आपको भी ये scholarship है वो मिलने वाली है, तो आप भी इस scholarship का फायदा वो उठा सकते हैं। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगले एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।